Hello everyone, Jai Hind and welcome to the platform of BYJU'S Exam Prep, the most comprehensive preparation app for all exam. My name is Bhanwar Singh Sirohi, XCD 115 course and आप सभी का स्वागत है BYJU'S Exam Prep के प्लेटफॉर्म पर। यहां पर इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आप कैसे CDS की एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं अगर आपको CDS के बारे में कुछ भी नहीं पता। बहुत सारे बच्चे होते हैं जिनको नहीं पता CDS exam के बारे में, क्या एग्जाम होता है, कैसे इसकी तैयारी करें, क्या प्रिपरेशन होती है, कौन कौन से एग्जाम्स होते हैं, तो उसी के बारे में इस सेशन में मैं आपसे बात करने वाला हूं। सबसे पहले हम बात करते हैं आपका जो ये एग्जाम है इससे रिलेटेड आपका पूरी जर्नी क्या होती है। सबसे पहले आपका नोटिफिकेशन रिलीज होता है जो कि यूपीएससी करती है और नोटिफिकेशन के बाद आपका फॉर्म फिल किया जाता है। फॉर्म फिल होने के बाद फिर आपका एग्जाम कंडक्ट होता है, एक रिटन एग्जाम होता है, उसके बारे में हम बात करेंगे कैसे होता है, कौन कौन से आपके पेपर्स होते हैं, फिर आपका एसएसबी इंटरव्यू, उसके बाद फिर मेडिकल कंडक्ट होता है और आखिर में आपको मेरिट में आना होता है। सॉरी, ये कंपलसरी होता है। तो अगर हम यहां पर देखें ये पूरा इसकी CDS जर्नी है आपका, और जब आप जो है मेरिट में आ जाते हैं, फाइनल आप मेरिट में होते हैं, तो उसके बाद फिर आपका ट्रेनिंग कंडक्ट होती है। ट्रेनिंग होती है आपका यहां पर जब आप इस CDS exam को क्लियर करते हैं तो आप जो है तीन अकेडमीज, चार अकेडमीज को आप ज्वाइन कर सकते हैं। और यहां पर अगर मैं बात करूं आपका, तो सबसे पहले मैं बात करूंगा आपका आईएनए की, ठीक है, नेवल एकेडमी है। नेवल एकेडमी में जो भी बच्चे आपका आईएनए को आ, आपका एज अ प्रेफरेंस भरते हैं तो they can go to INA academy, ठीक है, जो कि आपका एझिमाला में लोकेटेड है। इसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं एएफए एकेडमी है जो कि आपका हैदराबाद में है, जो एयरफोर्स एस्पिरेंट्स है, जो एयरफोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं, फ्लाइंग ब्रांच में जाना चाहते हैं, वो आपका जो है CDS के थ्रू फ्लाइंग ब्रांच को ज्वाइन कर सकते हैं आफ्टर ग्रेजुएशन। इसी के साथ साथ आर्मी भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और आर्मी की जो ट्रेनिंग है वो आपका जो है आईएमए देहरादून में आपका होती है और साथ ही साथ ओटीए चेन्नई में भी आपका जो है आई, जो आर्मी है, इंडियन आर्मी, उसकी आपका ट्रेनिंग होती है। जो परमानेंट कमीशन के लिए चुने जाते हैं वो आपका आईएमए जाते हैं और ओटीए जो है वो शॉर्ट सर्विस के लिए है। यहां पर एक और चीज मैं आपको बता दूं कि जो विमेन कैंडिडेट्स हैं, जो फीमेल्स हैं, वो सिर्फ CDS के थ्रू ओटीए के लिए ही एलिजिबल हैं। वो सिर्फ ओटीए को ही अपनी सोल एंड लास्ट प्रेफरेंस आपका जो है आप फिल कर सकते हो। ओटीए के अलावा आप कोई और प्रेफरेंस नहीं दे सकते if you are a female candidate, ठीक है। यहां पर अगर मैं बात करूं आपका एलिजिबिलिटी की, तो ये एलिजिबिलिटी को समझना भी इंपॉर्टेंट है। अगर हम देखें तो आईएमए की और आईएनए की एलिजिबिलिटी आपका इक्वल है और 19 से 24 साल अगर आपकी उम्र है तो आप इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। बेटा यहां पर यह चीज ध्यान रखना है कि ये जो एज मैंने यहां पर लिखी है ये at the time of filling the form है, ठीक है, यानी कि जब आपका ज्वाइनिंग the academy होगी तो ये आपका अल्टीमेटली एक ईयर आगे आपका एक्सटेंड हो जाएगी। तो यहां पर अगर आप देखें तो आपकी जो एज है 19 से 24 इयर्स होनी चाहिए, तो आप आईएमए और आईएनए को ज्वाइन कर सकते हैं। एएफए के लिए आपका एक साल कम यहां पर एज एलिजिबिलिटी है, 19 से 23 साल तक आप जो है एएफए को ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास कमर्शियल पायलट लाइसेंस है तो फिर आपकी जो अपर एज है वो 26 साल तक रिलैक्सेबल हो सकती है, और ये 26 साल at the time of joining the academy है, यानी कि जब आपकी एज है फॉर फिलिंग, जब आप फॉर्म फिल कर रहे हैं तो अब उस समय पर आपकी एज जो है वो 25 साल होनी चाहिए, तो आप जो है ये फॉर्म फिल कर सकते हैं अगर आप सीपीएल होल्डर हैं तो, ठीक है। इसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं आपका ओटीए के लिए जो एज लिमिट है वो है 19 से 25 साल, ये आपका एज क्वालिफिकेशन है। अगर आप इस एज ब्रैकेट में हैं तो बेटा आप जो है CDS का एग्जाम दे सकते हो, ठीक है। इसी के साथ साथ एजुकेशन की अगर मैं बात करूं, यानी कि जो शैक्षिक अर्हताएं हैं, तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन अगर हम देखें तो आईएमए और ओटीए के लिए आपके पास अगर ग्रेजुएशन है किसी भी स्ट्रीम में, आपने बीए किया है, बीकॉम किया है, बीबीए किया है, बीसीए किया है या बीटेक बीई की है, जो भी आपने किया है, कोई भी ग्रेजुएशन है, ठीक है, तो वो आप यहां पर अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं आईएनए के लिए कंपलसरी है नेवल एकेडमी में आपके पास अगर इंजीनियरिंग डिग्री है, चाहे वो बीई है या बीटेक है, तो ही आप जो है नेवल एकेडमी को ज्वाइन कर सकते हैं। एएफए के लिए आपके पास या तो इंजीनियरिंग की डिग्री हो, बीई या बीटेक, या फिर आपने ग्रेजुएशन किया हो। ध्यान रखना बेटा, ग्रेजुएशन वाले भी एयरफोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं CDS के थ्रू, लेकिन यहां पर एक क्लॉज है कि आपके पास ट्वेल्थ में मैथ्स और फिजिक्स हो, ठीक है। यहां पर कोई भी परसेंटेज बार नहीं है, किसी भी परसेंटेज का जिक्र नहीं है, तो आपकी कोई भी परसेंटेज है, ठीक है, ग्रेजुएशन में या फिर आपका जो है ट्वेल्थ में भी आपकी कोई भी परसेंटेज है तो आप एयरफोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। जो बच्चे AFCAT का एग्जाम नहीं दे पाते सिर्फ परसेंटेज की वजह से और वो एयरफोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं, तो वो बिल्कुल CDS के थ्रू आपका एयरफोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, और ये चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। इसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं आपका वैकेंसी की, तो आप यहां पर जो है लास्ट वैकेंसी देख सकते हैं, जो आपका लास्ट एडवर्टीजमेंट में आपका वैकेंसी थी। आईएमए में लगभग आपका 100 वैकेंसीज होती है, आईएनए में 22, एएफए में आपका 32, ओटीए मेन के लिए आपका 170 और ओटीए विमेन के लिए आपका 17 वैकेंसीज होती हैं। तो यहां पर आपको ध्यान रखना है, विमेन कैंडिडेट्स के लिए, फीमेल कैंडिडेट्स के लिए आपका बहुत कम वैकेंसीज है, 17 ही वैकेंसीज है। और साथ ही साथ एएफए के लिए आपका 32 वैकेंसी तो है, लेकिन इनमें से काफी सारी आपका अनफिल्ड जाती है क्योंकि इसकी मेरिट काफी हाई जाती है, ठीक है। हर साल लगभग 6, 7, 8 इतने ही बच्चे आपके जो है फाइनल मेरिट में आ पाते हैं। तो यहां पर ये 32 देखकर खुश मत होना, आपको मेहनत करनी पड़ेगी अगर आप एयरफोर्स को ज्वाइन करना चाहते हो, आपको मेरिट में हाई आना पड़ेगा, तभी आपको जो है एएफए मिल सकता है, ठीक है। तो ये चीज आपको यहां पर ध्यान रखनी है। बाकी आईएमए मैंने आपको बताया था परमानेंट कमीशन है और ओटीए जो है वो आपका शॉर्ट सर्विस कमीशन है। ये यहां पर आप देख सकते हैं, ये आपका लगभग इतनी वैकेंसीज आपका रिलीज होती है और ये एक बार की वैकेंसी है, यानी कि एक साल में ये डबल हो जाएंगी क्योंकि आपका CDS का एग्जाम साल में दो बार कंडक्ट होता है, ठीक है। तो इसलिए यहां पर अगर मैं बात करूं आपका काफी इंपॉर्टेंट है ये चीज को जानना भी।
अब अगर मैं बात करता हूं आपका एग्जाम पैटर्न की, तो आप यहां पर एग्जाम पैटर्न देख सकते हैं। यहां पर जनरल नॉलेज, इंग्लिश, मैथ्स, ये तीन एग्जाम होते हैं। और जो मैथ्स है ये सिर्फ ध्यान रखना बेटा, मैथ्स जो है ये सिर्फ और सिर्फ, ठीक है, ये किसके लिए होता है? आईएमए, जो बच्चे आईएमए को फिल करते हैं, और साथ ही साथ आईएनए यानी कि नेवल एकेडमी और एएफए, ठीक है। तो आपको मैथ्स का एग्जाम देना है। जो बच्चे आपका ओटीए फिल करते हैं उनको सिर्फ ये दो एग्जाम देने हैं, लेकिन आईएमए, आईएनए और एएफए वालों को आपका तीनों एग्जाम्स आपके देने होते हैं। यानी कि जनरल नॉलेज और इंग्लिश का एग्जाम कॉमन है। जनरल नॉलेज, इंग्लिश या मैथ्स के एग्जाम की बात करें, तीनों के मार्क्स इक्वल होते हैं, हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स का पेपर होता है। क्वेश्चंस में डिफरेंस होता है। जनरल नॉलेज और इंग्लिश में आपके एक सौ बीस, एक सौ बीस क्वेश्चंस हैं, जबकि मैथ्स में आपके जो है हंड्रेड क्वेश्चंस का आपका एग्जाम होता है और तीनों ही पेपर आपके दो-दो घंटे के होते हैं। यहां पर यह भी ध्यान रखना है कि बेटा नेगेटिव मार्किंग है, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग आपका यहां पर होती है। ऑलराइट, इसी के साथ साथ अगर मैं आइडियल Preparation Strategy की बात करूं तो आपको सबसे पहले सिलेबस को समझना है। You have to understand the syllabus. एक कंप्लीट सिलेबस के ऊपर मेरी पूरी कंप्लीट वीडियो है जो आप हमारे वीडियो सेक्शंस में जाकर देख सकते हैं। वहां पर आपको CDS का कंप्लीट डिटेल्ड सिलेबस आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो सिलेबस समझ लीजिए, उसके बाद अपने आप को असेस करो कि आप कहां पर वीक है, कहां पर स्ट्रांग है, और रिसोर्सेज को आइडेंटिफाई करो कि क्या-क्या बुक्स और आपको क्या-क्या रिसोर्सेज यहां पर चाहिए होंगे अपनी तैयारी के लिए। फिर उसके बाद आप नोट्स साथ-साथ आप बनाते रहें, रिवीजन भी साथ-साथ करते रहें, और आखिर में जब आपका एग्जाम बिल्कुल करीब हो तो मॉक टेस्ट जरूर दें, ताकि आपको एग्जाम से पहले ही एग्जाम का जो प्रेशर है वो आपका रिलीज हो जाए और आप अच्छे से एग्जाम में अपना परफॉर्म कर सके। जब आप अपने आप को देखते हैं, अपने आप को पहचानते हैं, तो आपको समझ में आता है कि मैं इस चीज में बैड हूं, I am bad at this, मैं इस चीज को अच्छे से नहीं कर पाता। और जब आपको अपनी वीकनेसेस पता चलती हैं तो आप क्या कर पाते हैं, आप प्रैक्टिस के थ्रू उन वीकनेसेस को आपका जो है उनको हटा पाते हैं। ठीक है, ऐसे ही अगर मैं बात करूं I can't do it, अगर आपको लगता है मैं ये नहीं कर सकता, ठीक है, तो आपको ये सोचना है कि how can I do it. ठीक है, ये मैं आपको जो है आपके टॉपिक्स आपके सिलेबस के लिए बता रहा हूं। ठीक है, इसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं I don't know this, तो then you have to understand कि आई कैन लर्न दिस। बेटा अगर आप ये एक जो है अपनी एक टेंडेंसी लेकर चलोगे तो आप कभी भी किसी भी एग्जाम को क्लियर नहीं कर सकते। तो अगर एग्जाम को क्लियर करना है, आपको ये बच्चा बनना है कि I can practice, how can I do it, I can learn this. अगर आप इस टेंडेंसी से चलोगे तो आप बिल्कुल अपना एग्जाम क्लियर कर पाओगे। यहां पर अगर मैं बात करूं आपका कंप्लीट सिलेबस की, तो यहां पर आप देखें इंग्लिश, मैथ्स और जीके मैंने आपको बताया था, ये तीन एग्जाम्स होते हैं। इंग्लिश में आपका vocab, cloze test, error spotting, reading comprehension, fill in the blanks, para jumble, sentence arrangement. और मैथ्स की अगर मैं बात करूं यहां पर तो stats, mensuration, arithmetic, geometry, trigonometry आपका पूछा जाता है। और जीके में आपका हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और साइंस, इसी के साथ साथ करंट अफेयर्स, इकोनॉमिक्स और डिफेंस जनरल नॉलेज से आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं।
अब यहां पर हम बात करेंगे आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स की, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि जब आप previous year question paper solve करते हैं, ठीक है, तो अल्टीमेटली आपको पता चलता है कि कैसा पेपर आता है, किस तरीके का एग्जाम होता है, किस तरीके का एग्जाम कंडक्ट होता है, और उसके बाद आप उसी के अकॉर्डिंग आप प्रैक्टिस कर पाते हैं। तो जब आप अपनी तैयारी शुरू करें उससे पहले एक दो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को उठाकर जरूर देखें कि पेपर का पैटर्न कैसा है, कैसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ताकि आप तैयारी सही डायरेक्शन में कर पाए। ठीक है, बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो कि आपका दो दो साल तीन तीन साल से लगे हुए हैं, एग्जाम नहीं क्लियर कर पा रहे क्योंकि उनको वो डायरेक्शन नहीं मिल रही है। अगर आप सही डायरेक्शन के साथ, सही गाइडेंस के साथ अगर आप चलोगे तो आप आसानी से यहां पर जो है अपने एग्जाम को क्लियर कर सकते हैं। अब यहां पर मैं एक डिटेल्ड स्ट्रैटेजी की बात करूंगा। सबसे पहले बात करते हैं इंग्लिश की। इंग्लिश आपका हाईएस्ट स्कोरिंग सब्जेक्ट है और यहां पर आपको टारगेट करना है कम से कम 70 प्लस अपने मार्क्स। इसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं, आप अगर यहां पर एक अच्छा स्कोर करते हैं तो आप अपनी जो है कट ऑफ को क्लियर कर लेते हैं। तो इसको हम कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि अपनी स्ट्रांग वोकैबुलरी को प्रिपेयर करें, साथ ही साथ ग्रामर के कंसेप्ट्स आपके क्लियर होने चाहिए, और इसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं, आप एक्सटेंसिव रीडिंग करें। जितना ज्यादा आप पढ़ोगे बेटा उतनी अच्छी आपका इंग्लिश जो है वो आपका होती चली जाएगी। ठीक है, यहां पर नेक्स्ट जो हमारा जो सब्जेक्ट है वो है आपका साइंस। फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो की बात करूं तो जो इंपॉर्टेंट और सिंपल न्यूमेरिकल्स हैं उन पर फोकस करें, डेफिनेशंस को आप जानें और साथ ही साथ जो कंसेप्ट्स हैं, प्रिंसिपल्स हैं, उनको अच्छे से आप प्रिपेयर कर लें। ठीक है, और यहां पर मैं आपको बता दूं बेटा, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो जो है ये आपका जो साइंस है ये सिर्फ आपका टेंथ लेवल तक आती है। तो अगर आपने साइंस नहीं भी पढ़ी तो भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है, बहुत सिंपल साइंस आती है। हो सकता है टेंथ में आपकी साइंस अच्छी ना हो, लेकिन उस समय आपका ब्रेन इतना डेवलप नहीं था ना। आज अगर आप टेंथ की साइंस पढ़ोगे तो आप समझ लोगे। ठीक है, तो इसीलिए बहुत आसान है, उससे घबराना नहीं है। अगर आपके अंदर फोबिया था उस फोबिया को निकाल दो, क्योंकि अब आप डेवलप हो चुके हो, आप बढ़ चुके हो आगे। ठीक है, ऐसे ही अगर मैं जनरल नॉलेज की बात करूं तो आप इसे इग्नोर नहीं कर सकते। जनरल नॉलेज या जीके जो पार्ट है, सेक्शन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। साइंस के अलावा इसमें आपका जो है सोशल साइंस के सब्जेक्ट्स आ जाते हैं, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका ज्योग्राफी, हिस्ट्री और पॉलिटी, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चंस आपके यहीं से आते हैं, तो इनको अच्छे से आप डेवलप कर ले। और 10 क्वेश्चन आपको जो है साइंस से मिलेंगे ही, मतलब हर एक सब्जेक्ट से, फिजिक्स से 10, केमिस्ट्री से 10 और आपका बायो से 10। तो इसको अच्छे से प्रिपेयर कर ले। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं आपका, यहां पर आपको हेल्प कर सकती है एनसीईआरटी की बुक्स। ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तो आपको हेल्प करेंगे ही, लेकिन एनसीईआरटी की बुक्स आपको जो है हेल्प करेंगी, और डेली करंट अफेयर्स को आप प्रिपेयर करते रहें, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। और अगर आप डेली इसको आप जो है करते हैं, डेली इसको प्रिपेयर करते हैं, तो बेटा थोड़े टाइम बाद आप देखोगे कि आपकी जनरल नॉलेज जो जीएस का सेक्शन है वो काफी आपका जो है इंप्रूव हो चुका है।
अब मैं बात करता हूं मैथ्स की। मैथ्स मैंने आपको बताया, मैथ्स सिर्फ वो बच्चे इसका एग्जाम देंगे जो आईएमए, आईएनए और एएफए के लिए जा रहे हैं। आईएमए, आईएनए, एएफए के लिए अगर आप जा रहे हो तो बेटा मैथ्स बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें सबसे ज्यादा जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इनको पहले प्रिपेयर कर लो। अर्थमेटिक है, मेंसुरेशन, स्टैटिस्टिक्स और ट्रिग्नोमेट्री, इनको आप पहले प्रिपेयर कर लो ताकि आपको जो है प्रॉब्लम ना हो, आप मैक्सिमम चीजें जो है सॉल्व कर सके। साथ ही साथ प्रैक्टिस और टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। मैथ्स में जितना प्रैक्टिस करोगे उतना ही अच्छा आपका मैथ्स होता चला जाएगा। तो एक्यूरेसी पर आपको फोकस करना है, बेसिक स्ट्रांग होने चाहिए और साथ ही साथ रेगुलर मॉक टेस्ट अगर आप दोगे तो आपका जो मैथ्स है वो डेवलप होगा, मैथ्स जो है वो आपका स्ट्रांग हो जाएगा। ठीक है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है। लेकिन उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि जब आप ये सारी चीजें कर रहे हो तो आपको अपनी प्रिपरेशन का लेवल भी पता होना चाहिए, जिसके लिए आपको कहीं नहीं जाना, आपको BYJU'S Exam Prep पर आना है। ठीक है, चाहे इसका एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर ले एंड्रॉइड फोन्स में, या फिर आप जो है वेबसाइट पर आए और वेबसाइट पर जब आप आएंगे तो नीचे आपको प्रैक्टिस का ऑप्शन मिलेगा, you will find the practice option. वहां पर आपको जो है काफी सारे प्रैक्टिस सेट्स आपको यहां पर दिख जाएंगे। ठीक है, आप यहां पर देख सकते हैं प्रैक्टिस पेपर्स हैं और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं। तो अपनी जो प्रैक्टिस है, जो आपकी जो लर्निंग है, उसको इन प्रैक्टिस सेट्स के साथ आपको जो है चेक भी करना है कि क्या आप सही तरीके से पढ़ भी रहे हैं या नहीं पढ़ रहे हैं। ऑलराइट, जब रिटन क्लियर हो जाता है तो उसके बाद फिर बात आती है आपकी एसएसबी की। अब एसएसबी की अगर मैं बात करूं, यहां पर बच्चे बहुत कंफ्यूजन में रहते हैं। बेटा मैं आपको एक सिंपल सी बात बता दूं कि आप CDS रिटन की तैयारी के साथ ही अपनी एसएसबी की तैयारी शुरू कर दें, क्योंकि SSB is a check of your personality, of the officer like qualities. अगर आपके अंदर ऑफिसर लाइक क्वालिटीज नहीं है तो अल्टीमेटली क्या होगा? अल्टीमेटली ये होगा कि आप एसएसबी से रिजेक्ट हो जाएंगे। तो वो ऑफिसर लाइक क्वालिटीज को अपने अंदर डेवलप करना शुरू कर दें और उसके लिए छोटे-छोटे जो आपके स्मॉल एस्पेक्ट्स हैं जो कि आपके ऑफिसर लाइक क्वालिटीज को डेवलप करते हैं, उन एस्पेक्ट्स पे फोकस करना शुरू कर दें। ठीक है, इसका जो आपका जो सबसे पहला काम है उसको घर से शुरू करें। ठीक है, घर से ही रेस्पॉन्सिबिलिटीज लेना शुरू करें, छोटी-छोटी रेस्पॉन्सिबिलिटीज। घर में ग्रोसरी आनी है, रेस्पॉन्सिबिलिटी ले कि अच्छा मम्मा मैं जाता हूं, मैं ग्रोसरी लेकर आता हूं। ठीक है, या फिर सुबह उठे अपना बेड खुद बनाए, उसको किसी के ऊपर ना छोड़े। तो ये जो छोटी छोटी रेस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, एस्पेक्ट्स हैं, ये आपके अंदर वो ऑफिसर लाइक क्वालिटीज डेवलप करते हैं और अल्टीमेटली इन छोटी छोटी चीजों से आप जो है अपने अंदर वो क्वालिटीज को खुद महसूस करेंगे। और इसके अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि जिस दिन अपनी CDS की तैयारी शुरू करें उसी दिन अपने आप को ऑफिसर ट्रीट करना शुरू कर दे, है ना। किसी के सामने नहीं अरे मैं ऑफिसर हूं, ये नहीं, आपको अपने आप अपने अंदर से आपको फीलिंग आनी चाहिए। आप जैसे किसी से बात कर रहे हैं, आप जैसे चल रहे हैं, आप जैसे बैठ रहे हैं, उठ रहे हैं, वो सारी चीजें वो एक ऑफिसर लाइक बिहेवियर को आपका दिखानी चाहिए। और अगर आप ये चीज करते हैं अल्टीमेटली आप एसएसबी में जरूर सक्सेस पाएंगे। और कम्युनिकेशन स्किल्स पर अपना फोकस करना शुरू कर दे, कम्युनिकेशन स्किल्स को अभी से अपना डेवलप करना शुरू कर दे।
इसके बाद अगर मैं बात करूं आपका मेरिट की, तो मेरिट के लिए हमेशा यह ध्यान रखना है कि आपको जो है एक एम अपना जो है ऊपर लेकर चलना है। आपको एक कट ऑफ को एम नहीं बनाना है, एक अच्छा एम लेकर चलना है, एक ऊपर एम लेकर चलना है। और साथ ही साथ अगर मैं बात करूं, हमेशा एक प्लान भी आपके पास रेडी होना चाहिए। प्लान बी मतलब ये एग्जाम मेरे को देना है, जैसे CDS 2 है, साथ ही साथ मेरे को CDS 1 के लिए भी प्रिपेयर रहना है। देखिए फौजी जो है ना वो कभी भी किसी भी काम को अधूरा नहीं छोड़ता है ना, वो उसके पास हमेशा अगर ये ऐसे नहीं हुआ तो उसके बाद दूसरा प्लान होता है कि भाई फौज में जाना है तो हम दूसरा तरीका ये है कि अभी फिर आपका नेक्स्ट एग्जाम आने वाला है, है ना। तो अगर आपको लगता है कि नेक्स्ट हंड्रेड डेज में या नेक्स्ट जो भी आपके पास टाइम बचे जब आप इस वीडियो को देख रहे होंगे उस दौरान में आप अपने CDS को क्लियर नहीं कर पाएंगे, तो फिर नेक्स्ट जो आपका अटेम्प्ट आएगा CDS 1 2024, उसके लिए फोकस करना शुरू कर दे, उसके लिए प्रिपेयर रहना शुरू कर दे और इस एग्जाम को दे ताकि आप इस लेवल को, इस एग्जाम को समझ सके। ऑलराइट, अब अगर मैं यहां पर रिसोर्सेज की बात करूं तो रिसोर्सेज में आप सेल्फ स्टडी कर सकते हैं, लेकिन सेल्फ स्टडी से आपको एक लंबा टाइम मिलेगा, लगेगा और लंबे टाइम के बाद ही आपका क्लियर जो एग्जाम है वो क्लियर हो पाएगा। अगर आपके प्रिंसिपल्स स्ट्रेट नहीं है तो। अगर आपके प्रिंसिपल स्ट्रेट है तो आप सेल्फ स्टडी करके भी आप CDS का एग्जाम निकाल सकते हैं, लेकिन फिर मैं कह रहा हूं कि यहां पर आपको गाइडेंस की जरूरत पड़ेगी, आपको एक स्ट्रेट फॉरवर्ड गाइडेंस चाहिए होगी। वहीं पर आप यूट्यूब के रिसोर्सेज आप ले सकते हैं, ठीक है, लेकिन यूट्यूब के रिसोर्सेज के लिए मैं आपसे ये कहूंगा कि बेटा किसी एक पर्टिकुलर चैनल को फॉलो करें, दस चैनल को फॉलो ना करें, क्योंकि दस चैनल पर आप जाओगे दस तरीके की बात होगी और फिर आपके सामने एक कहावत मैं आपको बताता हूं, too many cooks spoil the food, है ना। तो दस लोगों की आप बात सुनोगे आपको समझ में ही नहीं आएगा कि मेरे को करना क्या है। आप किसी एक पर्टिकुलर मेंटर को फॉलो नहीं कर पाओगे, आप एक स्ट्रेट फॉरवर्ड मेंटर को फॉलो नहीं कर पाओगे और अल्टीमेटली क्या होगा, उसका आपको ही नुकसान होगा। या फिर आप क्या कर सकते हैं, आप जो है एक मेंटर्ड गाइडेंस ले सकते हैं, आप एक प्रॉपर गाइडेंस ले सकते हैं जिसके लिए आप जो है आ सकते हैं BYJU'S Exam Prep पर। और यहां पर हमारे पास फुल स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज हैं जिसके थ्रू हम आपको हंड्रेड परसेंट सिलेबस आपका कवर कराते हैं और बेसिक्स कंसेप्ट्स पर हम आपका फोकस करते हैं, ठीक है। और सबसे आखिर में ये एडवाइस बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, इसको गांठ बांध लेना। आप अगर CDS की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो कभी भी एक सिंगल बुक से CDS का एग्जाम नहीं निकलेगा। अगर आप ये सोच रहे हो मार्केट में जाऊं और एक बुक ले आऊं, तो उस एक बुक से कभी भी आपका जो है एग्जाम नहीं निकलने वाला है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, कम से कम आपको छह महीने की प्रिपरेशन चाहिए। अगर आप शुरुआत कर रहे हो अभी से, कम से कम छह महीने की प्रिपरेशन चाहिए। दिन में आपको कम से कम चार से पांच घंटे आपको पढ़ना पड़ेगा, तब जाकर आप जो है कहीं पर एग्जाम रेडी हो पाओगे। इसी के साथ साथ हर किसी की जो स्ट्रैटेजी होती है वो आपका डिफरेंट होती है। आपको वो स्ट्रैटेजी बनानी है जो आपको सूट करे। एंड अगर मैं यहां पर बात करूं तो जितने भी रिसोर्सेज हैं उनको पहले ही गैदर कर लो, ठीक है। उनको गैदर करने के बाद एक पूरी कंप्लीट प्लान बनाओ और फिर अपनी स्ट्रैटेजी को वहां पर आप यूज करो ताकि आप अपने CDS की प्रिपरेशन अच्छे से कर सके।
अपने आप को एक्टिव रखना है, फोकस रखना है इस दौरान। और यूपीएससी बहुत ट्रिकी है बेटा, ठीक है। आप अगर जो ट्रेंड अभी सोच रहे हो, आपको लग रहा है कि भाई एंशिएंट हिस्ट्री से आपके क्वेश्चंस कम आ रहे हैं, अगली बार आप जाओगे तो वहां पर क्वेश्चंस जो है वो आपको ज्यादा मिलेंगे। ऐसे ही अगर मैं बात करूं, बहुत बच्चे मैपिंग को छोड़ देते हैं। 2023 का क्वेश्चन देखा आपने, जो क्वेश्चन पेपर है आप उठाकर देखोगे आपको समझ में आएगा मैपिंग कितनी ट्रिकी थी। तो अल्टीमेटली आपको यह ध्यान रखना है कि भाई यूपीएससी है, ये ट्रिकी है, तो आपको उसी को ध्यान में रखकर अपनी प्रिपरेशन करनी है। और इसके बाद भी अगर आपको कोई भी डाउट है तो बेटा आप हमें कॉल कर सकते हैं 9650052904 इस नंबर पर। इस वीडियो में इतना ही, आई होप आपको समझ में आएगी सारी चीजें। अगर फिर भी कोई डाउट है आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। Alright, so that would be all. Thank you, bye bye, take care and जय हिंद।